ऑल राइट गाइज गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dom के बारे में। तो गाइज बेसिकली बताना चाहूँगा कि dom है ना, आपको कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ले लो, लाइक पाइथन ले लो, जावा ले लो, और भी वर्ल्ड की जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो ले लो, आपको dom उसके अंदर मिल जाता है। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं वो है JavaScript इन dom, ठीक है। तो बेसिकली dom होता है वो JavaScript के अंदर क्या होता है, क्यों इंपॉर्टेंट है और क्यों यूज करना चाहिए। तो सबसे पहले गाइज आपको स्क्रीन पे कुछ थोड़ी का सेंटेंस दिख रहे हैं, वहाँ पे आप पढ़िए उसको, ठीक है। ये the document object model, मतलब dom को आप क्या बोल सकते हैं, document object model. अब ये document object model ये आपको क्या पता, ऑब्जेक्ट से थोड़ा बहुत आपको शायद आइडिया आ रहा होगा, लेकिन document object model क्या है अभी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। इस वीडियो को आप एंड तक देखिए। Is an application programming interface like API. API भी क्या है, API artificial programming interface for for valid HTML and well-formed XML documents. It defines the logical structure of documents and the way a document is accessed and manipulated perfectly. तो गाइस बात करें यार dom की, तो अभी मैं आपको यहाँ पे कुछ दिखाता हूँ। देखिए मैं गाइस मेरे आईडी के अंदर आ चुका हूँ और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, dom डॉट एच टी एम नाम से मैंने एक फाइल क्रिएट कर ली, आप भी अपने फाइल क्रिएट कर ले, ठीक है। अब गाइज मैं यहाँ पे करता क्या हूँ, सबसे पहले जैसे मैं HTML की जो बॉयल प्लेट होती है वो, वो लगा लेता हूँ। अब मैं यहाँ पे क्या, क्या, क्या करता हूँ, एक एच वन ले लेता हूँ, यहाँ पे करता हूँ हेडिंग, कुछ भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, this is a heading, simple कुछ भी लिख दीजिए, ऐसा कुछ नहीं है, बस आपको कोई इसके अंदर कुछ कंटेंट लिखना है, ठीक है। दिस इज द हेडिंग, ठीक है, परफेक्ट। इतना मेरा काम कंप्लीट हुआ। मैं क्या करता हूँ, सिंपल जाके यहाँ पे आपको मिल रहा है दिस इज द हेडिंग, ठीक है। तो आपको दिस इज द हेडिंग तो मिल रहा है, लेकिन अभी बात करते हैं यार document क्या है वो मुझे एक्सप्लेन करो आप। तो मैं यहाँ पे आके क्या करता हूँ, सबसे पहले इसको इंस्पेक्ट पे क्लिक करता हूँ। मैं इंस्पेक्ट पे मुझे क्लिक करना पड़ेगा और मुझे कंसोल के अंदर जाना है। कंसोल पे मैं चलता हूँ और जो जो भी मैंने एक्सप्लेनेशन वगैरह यहाँ पे लिख रखी है उसको मैं यहाँ पे हटा देता हूँ और इसको मैं सेटिंग को भी हटा देता हूँ। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, विंडो मैं प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे देखिए document दिख रहा है आपको, ठीक है। डॉट मैं यहाँ पे करूँगा document. जैसे गाइज मैं यहाँ पे देखिए अभी कुछ नहीं है इस पेज पे, देखिए आप गौर से देखना। अब मैं जैसे टाइप करता हूँ D D O C U, perfectly मैंने जैसे document लिखा तो आपका ये पेज है पूरा हाईलाइट हो चुका है और आपका पेज थोड़ा सा मतलब ऐसे कवर हो चुका है, ठीक है। तो ये क्या है गाइज, ये विंडो document लिखते ही क्यों आया, आखिर ऐसा क्या हुआ? तो गाइज मतलब ये होता है कि आपका जो भी पेज होता है, जो भी आपका ब्राउज़र के अंदर जो भी पेज होता है, वेब पेज बोल सकते हैं, और उसके अंदर JavaScript लिखी गई है, तो वो क्या बोलता है कि एक document है। JavaScript को, JavaScript उसको कैसे रीड करता है, एज ए document रीड करता है, ठीक है। तो ये आपका होता है document. अब इसके अंदर कुछ ऑब्जेक्ट्स होते हैं, अब ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं, जैसे मैं यहाँ पे करूँ डो विंडो document और document में यहाँ पे कर दूँ सिंपल लिख दूँ document डॉट में यहाँ पे कर दूँगा ऑल, सिंपल मैं ऑल मतलब इस document के अंदर जितने मेरे कंटेंट है, जो भी मेरे टैग्स है, एलिमेंट्स है, एट्रीब्यूट्स है, जो भी मैं यहाँ पे देखना चाहूँ मैं ऑल करूँगा ना तो मेरे पास यहाँ पे आ जाएगा ऑल परफेक्टली, मतलब सारा कंटेंट मेरे सामने प्रेजेंट हो चुका है। देखिए H T M L head meta, मैंने यहाँ पे एक एच वन ले रखा है। अब देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सब सिंपल यहाँ पे टाइप करता हूँ बॉडी। जैसे मैंने बॉडी की तो आप देख सकते हैं मुझे बॉडी के अंदर जो भी मैंने यहाँ पे कंटेंट लिखा है, ये बॉडी के अंदर जो भी मैंने एलिमेंट्स टैग वगैरह पास किए हैं तो वो मुझे यहाँ पे प्रॉपरली दिख रहा है, ठीक है। तो ये आपका क्या होता है, दिस इज हेडिंग है, तो ये क्या हो गया आपको बॉडी के अंदर वो पूरा कंप्लीटली डिजाइन हो चुका है, ठीक है। तो अगर आपका डाउट क्लियर हो गया कि document क्या होता है, जो भी आपका वेब पेज होता है उसको आप बोल सकते हैं जिन JavaScript के अंदर document, ठीक है। और जो भी आपको चीज़ें देखनी है वो आप यहाँ पे कंसोल के अंदर आके इजीली उसको देख सकते हैं, ठीक है। आपको पूरा यहाँ पे आ, सारा जो भी टैग्स हैं वो सारा आपको यहाँ पे प्रॉपरली दिख जाएगा। इस पेज के अंदर आप कंसोल कीजिए और वहाँ पे आप जो भी डेटा होता है वो आपको दिखा देगा एज ए डेवलपर सेटिंग, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे करना क्या है सबसे पहले, अब गाइज बात ये आती है कि जो HTML के HTML के एलिमेंट्स वगैरह होते हैं उनको फाइंड, चेंज और डिलीट, रिमूव वगैरह कैसे कर सकते हैं हम, ठीक है। ऐड करना हो, रिमूव करना हो तो वो हम कैसे कर सकते हैं, तो वो देखिए सबसे पहले हम मैंने यहाँ पे तीन बॉक्स क्रिएट किए हैं आप लोगों के लिए, पीपीटी है बेसिकली, और इसके अंदर मैंने तीन बॉक्स क्रिएट किए हैं। सबसे पहला HTML elements finding है, देन चेंजिंग है ये वाला, ठीक है, और इसके बाद में क्या है हमारा ऐड और डिलीट, ठीक है। तो वो हम कैसे कर सकते हैं, देखिए आपको क्या लिखना पड़ता है क्या नहीं लिखना पड़ता है। देखिए सिंपल मैंने अगर आपको बेसिकली अब तीन चीज़ें होती हैं, वो तीन चीज़ें क्या होती हैं, या तो आपकी आईडी होती है, या आपका टैग नेम होता है, या आपका ClassName होता है। अब टैग नेम क्या होता है ये आपको पता है, कोई भी जैसे पैराग्राफ हो गया और एच वन हो गया, H heading one, heading two, div tag हो गया, span tag हो गया, ठीक है, इमेज टैग हो गया, वगैरह वगैरह बहुत सारे टैग होते हैं HTML के अंदर। तो वो आपकी क्या होते हैं, टैग नेम। अगर आपको कोई भी टैग नेम एक्सेस करना हो, गेट करना हो, ठीक है, गेट करना हो तो आप कैसे करते हैं, आप सिंपल लिख दिए document dot get element by tag name आपको लिखना पड़ता है, और यहाँ पे जो भी इस पैरेंथेसिस के अंदर जो भी आपका टैग नेम आप एक्सेस करना चाहते हैं और उस पर कोई पर्टिकुलर कोई काम करना चाहते हैं तो वहाँ पे आप ये वाला फंडा अपना सकते हैं, ठीक है। तो अभी गाइस बात करें अगर इसकी document dot get element by I D V S S classes, ये फर्स्ट वाला एंड थर्ड वाला। तो आईडी और आईडी, तो आईडी आपको पता है, आईडी प्रेफर करता है HTML के अंदर हैशटैग से, CSS के अंदर सॉरी, और आप सिंपल HTML के अंदर आईडी क्रिएट करते हो, आप आईडी और उसका ब्रैकेट के अंदर बेसिकली डबल कोट्स के अंदर आप क्या लिखते हैं, वहाँ पे आईडी का नाम लिख देते हैं, ठीक है। जो भी आपने आईडी क्रिएट की है, क्लास की भी वैसे ही है, तो क्लास भी आप सिंपल क्लास कीवर्ड लिखते हैं और क्लास का HTML के अंदर नाम लिख देते हैं। ये तो हुआ HTML का फंडा। लेकिन JavaScript के अंदर अगर उसको एक्सेस करना हो, गेट करना हो, तो आप कैसे करेंगे? बेसिकली इसको फेचिंग भी बोल सकते हैं आप यहाँ पे आके। तो document dot get element by I D by class name, perfect, ठीक है, get element by class name, और जो भी क्लास हो इस पेरेंथेसिस के अंदर आपको गेट करना है वो आप लिख लिख सकते हैं। अब गाइस ये आईडी क्लास इन सब ये इन दोनों के डिफरेंस के ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो क्रिएट कर दिया है। डिस्क्रिप्शन पार्ट के अंदर आपको उसका लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा, वहाँ पे जाके आप उसको एक बार देख लीजिए। अब फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि आईडी और ClassName के अंदर क्या डिफरेंस होता है। गाइज आईडी कोई भी एलिमेंट की एक आइडेंटिटी होती है, वो एक यूनिक ही होती है, ठीक है, और ClassName कितने भी हो सकते हैं, नो मैटर, कोई भी मैटर नहीं करता है, आईडी एक ही होगी, ठीक है। अब गाइज बात करते हैं सेकंड बॉक्स की, तो सेकंड बॉक्स के अंदर क्या लिखा है, HTML element changing, मतलब अगर आपको कुछ चेंज करना हो एलिमेंट के अंदर तो आप वो कैसे करेंगे, ठीक है। मान लो आपका एलिमेंट एक वेरिएबल है एक्स है, इनर HTML, मैं चाहता हूँ कि इस एक्स के अंदर HTML इनर मतलब HTML भी लिख सकते हैं, इनर HTML भी लिखिए, इनर टेक्स्ट भी लिखिए, कुछ भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अब इसके अंदर जो न्यू कंटेंट होगा वो आप मतलब जो भी आप टाइप करना चाहेंगे वो यहाँ पे आपके आगे लिख सकते हैं। आगे हम देखेंगे गाइस इसको कैसे कर सकते हैं। अब एट्रीब्यूट को चेंज करना हो तो आप एट्रीब्यूट की न्यू वैल्यू लिख सकते हैं, स्टाइलिंग स्टाइलिंग करनी हो JavaScript के थ्रू तो आप JavaScript के थ्रू स्टाइलिंग भी कर सकते हैं, वो भी हम ज़रूर आगे देखेंगे, ठीक है। अब बात यह है कि हम क्रिएट कैसे करें एलिमेंट्स को, तो गाइस बताना चाहूँगा कि document dot create element perfectly आपको लिखना पड़ेगा document डॉट क्रिएट एलिमेंट, और इसके अंदर जो एलिमेंट आपको क्रिएट करना है वो आप लिखते हैं। रिमूव करना तो रिमूव चाइल्ड, अपेंड चाइल्ड, मतलब बाद बाद वाले किसी एलिमेंट के बाद वाला चाइल्ड आप ऐड करना चाहते हैं। रिप्लेस करना चाहते हैं तो आप पहले जो रिप्लेस का मतलब ये होता है कि पहले वाला हटाओ और दूसरा नया ऐड करो, ठीक है। तो जो नया ऐड करना चाहते हैं उसका नाम यहाँ पे लिख दिए और पुराने वाला जो भी आपका एलिमेंट है वो यहाँ पे आप लिख सकते हैं। इसके अलावा गाइज एक और होता है इस मेथड के अंदर, वो होता है हमारा document डॉट राइट, जो हम आगे अभी इसी एग्जाम्पल के अंदर देखेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम एक छोटा सा एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका। तो एग्जाम्पल की बात करें तो आप देख सकते हैं मैंने एक छोटा सा कोड लिखा हुआ है, ज़्यादा कुछ है नहीं इसके अंदर। सिंपल HTML की जो बॉयलर प्लेट होती है वो है, जो बेसिक टेम्पलेट बोलते हैं उसको, और उसके अंदर क्या है, बॉडी के अंदर एक पैराग्राफ लिया है, उसके अंदर मैंने क्या दिया है, आईडी दी है, आईडी नाम है उसका डेमो है, ठीक है।
डेमो नाम से मैंने पैराग्राफ के अंदर आईडी दिया। अब मैंने उसको मैंने गेट किया है यहाँ पे document dot get element by ID, और इस आईडी का जो भी नाम था मैंने डेमो कर लिया। डॉट इनर HTML मैं कर रहा हूँ उसके अंदर हेलो वर्ल्ड। अभी के लिए इस पैराग्राफ के अंदर कुछ नहीं है, बट इस कोड को मैं अगर रन करता हूँ तो इसका जो आउटपुट आने वाला है वो क्या आने वाला है गाइज, हेलो वर्ल्ड यहाँ पे प्रिंट होने वाला, जो इसके अंदर यहाँ पे दिया गया है। तो गाइज आई होप आपको document और इसका छोटा मोटा कोड है आपको अच्छे से समझा होगा। अब इसका हम प्रैक्टिकल देखते हैं एक बार और कोड के कोड बना के देखते हैं इसका कैसे इसका कोड चलता है वो हम यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। तो ऑल राइट गाइज, देखिए मैं दिस इज़ हेडिंग के अंदर आ चुका हूँ। बेसिकली जो मेरी यहाँ पे जो दिस इज़ हेडिंग मैंने यहाँ पे प्रॉपरली लिखा है, और यहाँ पे आके मैं करूँगा क्या, सबसे पहले मैं ये चाहता हूँ कि इस एच वन को मैं चाहता हूँ कि एक आईडी हो, आईडी, ठीक है, और यहाँ इस आईडी को नाम दूंगा मैं आईडी, आईडी वन नाम से, परफेक्ट, ठीक है। अब मैं ये चाहता हूँ कि इस आईडी को मुझे कैसे भी करके गेट करना है ताकि इसके अंदर जो भी दिस इज़ हेडिंग है, ठीक है, मैं यहाँ से इस कंटेंट को रिमूव करके मैं क्या कर, करना चाहता हूँ, दिस इज़ हेडिंग दिख रहा है मुझे यहाँ पे इस आउटपुट के अंदर, मैं यहाँ पे क्या चाहता हूँ, यहाँ पे मुझे दिखे दिस इज़ हेडिंग वन, और इसका जो भी कलर है वो मुझे थोड़ा अलग दिखे, तो वो सब मैं यहाँ पे कैसे करूँगा। देखिए मैं क्या करता हूँ, Javascript के अंदर चलता हूँ सबसे पहले, और मैं क्या करता हूँ गाइज, एक बटन भी इसके अंदर डिफाइन करता हूँ मैं सबसे पहले, ठीक है। एक बटन मैंने डिफाइन कर लेना, इसका मैं इस पे मैं इस बटन का नाम लिख देता हूँ मैं सिंपल क्लिक मी, परफेक्ट। तो अभी आपको क्या दिखेगा, इसके जस्ट नीचे क्लिक मी का एक बटन दिखेगा, लेकिन अभी इससे इससे कुछ होगा नहीं। इसके अंदर मुझे इसको चलाने के लिए कुछ कोड वगैरह लिखना पड़ेगा जो अभी लिखते हैं, ठीक है। लेकिन गाइज मैं क्या करूँगा, सबसे पहले एक फंक्शन डिफाइन करूँगा, एक सिंपल सा मैं फंक्शन डिफाइन कर रहा हूँ, ठीक है। एक फंक्शन गाइज मैं डिफाइन कर रहा हूँ और फंक्शन का नाम मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ सिंपल माई, कुछ भी आप फंक्शन का नाम पास कर देते हैं। और फंक्शन और क्लासेस वगैरह इस हमने सारा तो कुछ देख ही चुका है Javascript के अंदर ऑलमोस्ट, तो, तो आपको पता ही होगा फंक्शन वगैरह कैसे डिफाइन करना है। बेसिकली मैंने इसके अंदर दो पैरेंथेसिस लगा दीजिए, मुझे एक ही चाहिए था, एक ही चाहिए था नहीं एक ही लगता है, ठीक है। इसके अंदर बेसिकली आप पैरामीटर्स पास करते हैं। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले वेरिएबल एक्स लेना है इक्वल टू, ठीक है, और मैं क्या करूँगा, सबसे पहले इस एक्स के अंदर इस आईडी को मैं फैच करूँगा। तो एक बार मैं एक्स नहीं लेता हूँ, मैं सिंपल जो इसका एक्चुअल कोड है वो मैं यहाँ पे लिखता हूँ। तो गाइज आईडी को फैच करने के लिए मुझे क्या लिखना पड़ेगा, document dot get element by ID, और आईडी का नाम क्या है मेरा गाइज, आईडी वन है, ठीक है। तो आईडी वन यहाँ पे लिख लिया परफेक्टली। ऑलराइट, अब मैं क्या चाहता हूँ, इस जो भी मैंने कंटेंट लिखा है इसके अंदर मैं क्या चाहूँगा, वेरिएबल एक्स के अंदर ये डेटा है वो स्टोर हो जाए, सिंपल, बस इतना मैं चाहूँगा। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक्स के अंदर डॉट इनर टेक्स्ट कर सकते हैं या फिर HTML कर सकते हैं, मैं टेक्स्ट कर रहा हूँ। और यहाँ पे मैं चाहूँगा दिस इज heading one perfectly, मतलब दिस इज हेडिंग वन प्रिंट हो जाए परफेक्टली। एक्स डॉट स्टाइल मैं चाहूँगा कि इसका जो कलर है वो भी मैं चाहूँगा X dot style dot colour perfectly equal to equal to मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा गाइस, रेड इसका करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो इतना काम मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब इस फंक्शन को गाइस मुझे कॉल तो करना पड़ेगा। गाइस सारा फंडा तो मेरा हो चुका है यहाँ पे, लेकिन अभी कुछ हुआ नहीं। वो क्यों नहीं हुआ? क्योंकि मैंने सारा कोड फंक्शन के अंदर लिखा है। तो मैं क्या करूँगा, इस बटन पे कोई क्लिक करे ना तब इस फंक्शन को मैं यहाँ पे चलाना चाहूँगा। तो मैं एक इवेंट फायर करूँगा यहाँ पे आके, ठीक है। वो इवेंट का क्या नाम होगा, simple on click, on click my function perfectly, और ऑन क्लिक मतलब जिस जब भी इस पर कोई करे क्लिक इस बटन पे तो मेरा क्या हो, यहाँ पे आके एक फंक्शन रन हो और इस फंक्शन के अंदर जो भी कोड है वो एग्जीक्यूट हो जाए। सिंपल गाइज, कोई ज़्यादा इसके अंदर है नहीं। अभी देखिए आप जादू, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले आके इसको रिफ्रेश करता हूँ। अब देखिए दिस इज हेडिंग है, ठीक है, बट दी मोमेंट मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो वो फंक्शन रन होगा और जो भी इस फंक्शन के अंदर कोड था वो यहाँ पे आके क्या हो जाएगा, एग्जीक्यूट हो जाएगा। So three two one excellent, this is heading one और इसका जो कलर है वो क्या हो चुका है गाइज, यहाँ पे आके रेड हो चुका है। तो गाइज ये हम डोम की हेल्प से कर रहे हैं। पहले इस आईडी को हम document की हेल्प से फेच किया और हम देख आप देख सकते हैं इसका स्टाइलिंग भी देख ली, इनर टेक्स्ट। अगर मैं गाइस यहाँ पे HTML लिखूँ ना तो भी कोई मैटर नहीं करता, आप यहाँ पे HTML भी यहाँ पे कर सकते हैं और आपका कोड यहाँ पे प्रॉपरली रन होगा। So three two one excellent perfectly, इसमें कोई आपको फ़र्क नहीं है। हाँ, ये inner H T M L inner text वगैरह आप क्यों लिखते हैं, इसका डिफरेंस क्या है एक्चुअल, वो एक अलग वीडियो के अंदर हम देखेंगे। लेकिन आज इस वीडियो के लिए आप इतना समझ लीजिए कि इसके इनर HTML मतलब आपको उस टेक्स्ट के अंदर पर्टिकुलर उसी टैग के अंदर जो भी आपको कंटेंट चेंज करना है वो आप ऐसा लिखते हैं और उसके अंदर जो भी डेटा पास करते हैं वो वहाँ पे जाके इम्प्लीमेंट हो जाता है, ठीक है। कूल। अभी मुझे करना क्या है, सबसे पहले इतना का, इतना काम तो मेरा कंप्लीट हो ही चुका है और आप देख ही सके। अब मैं क्या करता हूँ, आपको यहाँ पे आके देखिए मैं पीपीटी की तरफ चलता हूँ और ये जो मेरा कोड यहाँ पे मुझे प्रॉपरली दिख रहा है ना, बेसिकली ये वाला वन सेकेंड, ये वाला कोड, अभी इसके अंदर देखते हैं हम एलिमेंट्स को कैसे क्रिएट कर सकते हैं। सिंपल, तो वो एलिमेंट्स को मैं कैसे क्रिएट कर सकता हूँ उसके बारे में हम थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस करते हैं। इसके अंदर गाइज एट्रीब्यूट भी देखेंगे, एट्रीब्यूट की जो वैल्यू उसको हम कैसे डिजाइन, चलिए गाइज पहले एट्रीब्यूट की वैल्यू वो हम देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ सिंपल, देखिए अब मुझे यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले आके इस सारा को मैं यहाँ पे हटा देता हूँ। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सबसे पहले एक इमेज लूँगा, ठीक है, एक इमेज लूँगा, सोर्स के अंदर मैं डालूंगा सिंपल। मेरी कुछ इमेजेस यहाँ पे रख, कोविड वन डॉट जे पी जी नाम से मेरे पास एक इमेज है, इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ। अगर इसको अभी मैं रिफ्रेश करूँ ना तो मुझे यहाँ पे एक इमेज दिखने वाली है, वो गाइज दिख क्यों नहीं रही है। ऑल राइट, मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सबसे पहले इसको हटा दूंगा, ठीक है, इसको हटा दूंगा। अभी मैं जाके इसको रिफ्रेश करता हूँ तो परफेक्टली मुझे इमेज बड़ी, काफ़ी बड़ी दिख रही है वो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सबसे पहले इसकी विड्थ एंड हाइट वगैरह सेट कर दूंगा। तो विड्थ रहेगी इसकी सिंपल ट्वेंटी ट्वेंटी पिक्सल वगैरह की कोई नीड नहीं है, और जो इसकी हाइट रहेगी वो मैं कर दूंगा गाइस नॉर्मल ट्वेंटी परफेक्टली, ठीक है। ट्वेंटी ट्वेंटी मैंने विड्थ एंड हाइट इसकी डिफाइन कर दी। तो अभी मैं मुझे कुछ वो इमेज ऐसी दिख रही है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, सिंपल एक मैं यहाँ पे बटन लगा लेता हूँ, लेकिन बटन लगाने से पहले मैं इसको एक आईडी देना चाहूँगा जो जो भी मेरी इमेज है उसको मैं फेच कर सकूँ। सिंपल गाइज वही फंड आया है हेडिंग वाला, लेकिन थोड़ा सा एडवांस लेवल। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सिंपल यहाँ पे एक आईडी देता हूँ इमेज वन परफेक्टली, या फिर आईडी वन भी दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, आईडी वन, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक बटन देता हूँ, ठीक है। बटन यहाँ पे मैं करता हूँ चेंज, इस बटन का नाम देता हूँ change image, I M A G E perfectly. यहाँ पे आपको एक बटन दिखेगा चेंज इमेज परफेक्टली, उसका बी आर टैग की हेल्प से आप नीचे भी दिखा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। बी आर टैग मैंने यूज़ किया और चेंज इमेज आपको यहाँ पे प्रॉपरली नीचे दिखेगा, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले एक Java Script के अंदर मैं थोड़ी सी स्क्रिप्ट लिखूंगा। देखिए स्क्रिप्ट मैंने कोड लिखा और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक फंक्शन अगेन पहले वाला जैसे मैंने फंक्शन चलाया था वैसे मैं फंक्शन लिखूंगा यहाँ पे। वन सेकेंड, फंक्शन मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। और राइट, और फंक्शन का नाम मैं लिखूंगा my F U N C T A I O N. Parameters की कोई नीड नहीं है मुझे अभी। और मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले इसके अंदर आके वेरिएबल लेता हूँ, या फिर मैं simple document dot get element by I D, और जो भी मेरी I D one है इसको मैं यहाँ पे फेच करने का ट्राई करता हूँ। तो मेरी I D one fetch हो चुकी है परफेक्टली। और जो भी मैंने यहाँ पे लाइन से लिखी है उसको मैं यहाँ पे इस वेरिएबल, इसको एक वेरिएबल के अंदर मैं स्टोर करना चाहूँगा, वेरिएबल एक्स, जो भी आप लिख सकते हैं वेरिएबल एक्स मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया, ठीक है। अब मैं चाहूँगा ये कि जो भी मेरा एक्स है, ठीक है, इसका जो भी सोर्स वगैरह मुझे चेंज करना है ना, तो जो भी इसका एट्रीब्यूट है बेसिकली एक्स का जो भी सोर्स एस आर सी मैं यहाँ पे लिखूँगा, इक्वल टू मैं यहाँ पे क्या पास करूँगा, सिंपल उस वैल्यू उसका जो नाम है वो जो कोविड है, जो सेकंड वाली इमेज है वो उसका नाम मुझे टाइप करना source dot J P G perfectly. J P G हो सकता है, पी एन जी हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है। चलिए एक बार ट्राई करके देख लेते हैं इसको, ठीक है, परफेक्टली। तो मैंने सब कुछ यहाँ पे डिफाइन कर दिया है, कोई दिक्कत है नहीं। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले यहाँ पे आके जो भी मेरा इस इस बटन पे मैं कोई क्लिक करे करे क्लिक ना, तो ये वाला फंक्शन मैं यहाँ पे रन करना चाहूँगा। तो ऑन क्लिक, ठीक है, on click my F U N C T I O N my function perfect, और यहाँ पे मैं इस कोड को रन करना चाहूँगा, ठीक है। अब देखिए मैं ब्राउज़र के अंदर चलता हूँ, सो इस पर मैं क्लिक करता हूँ, वो इमेज चेंज हो चुकी है। देखिए so three two one excellent guys, वो इमेज ऑब्वियसली वो इमेज चेंज हो ही चुकी है। तो गाइज है ना, चेंज इमेज मतलब इस पर कोई करेगा क्लिक तो वो एक इमेज चेंज हो रही है। तो मतलब यहाँ पे क्या कर रहे हैं, उसका सोर्स हम चेंज कर रहे हैं, उसका सोर्स हम अभी क्या दे रहे हैं, जिस भी इस बटन पे कोई करे क्लिक, अगर नहीं क्लिक करता तभी तब तक तो वो दिखेगी, लेकिन कोई क्लिक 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 करे ना तब वो फंक्शन वहाँ पे चलना चाहिए। तो इस सोर्स के अंदर जो कोविड टू इमेज है, जो जेपीजी है बेसिकली फॉर्मेट उसका, वो वहाँ पे रेंडर हो जाएगा, सिंपल है, ठीक है।
इतना गाइज मेरा काम कंप्लीट हुआ। अब मुझे यहाँ पे और अब हम देखते हैं पीपीटी के अंदर सिंपल और क्या देखते हैं हम, देखिए वन सेकेंड, यहाँ पे मुझे क्रिएट एलिमेंट करना गाइज, बाकी तो आप कर ही लोगे। एक सिंपल सा इसके अंदर दिखा देता हूँ मैं क्रिएट एलिमेंट आप कैसे कर सकते हैं, एलिमेंट को आप क्रिएट कैसे कर सकते हैं वो वाला मैं आपको और दिखा देता हूँ, ठीक है। तो गाइज मैं यहाँ पे आके करता क्या हूँ, सिंपल इस जो भी कोड मैंने यहाँ पे लिखा, ठीक है, मैं इतना इसको रखता हूँ, ठीक है। और ये जो भी इमेज वगैरह है इसको मुझे अभी नहीं चाहिए, इसको मुझे कमेंट आउट कर देना है, ठीक है। और चेंज इमेज की जगह मैं क्या करूँगा, सिंपल एक बटन दूंगा चेंज, यहाँ पर मैं सिंपल दूंगा क्लिक, कुछ भी आप नाम देख सकते हैं, क्लिक मी परफेक्टली। मैंने यहाँ पे क्या नाम दे दिया, क्लिक मी नाम दे दिया। अब मैं यहाँ पे करता क्या हूँ, सबसे पहले आके एक वेरिएबल डिफाइन करता हूँ जिसका नाम होगा बटन या फिर एक्स, कुछ भी दे सकते हैं इक्वल टू। यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सबसे पहले document डॉट आपको लिखना पड़ेगा क्रिएट एलिमेंट। जब भी आपको एलिमेंट्स क्रिएट कर रहे हैं तो एलिमेंट मैं सिंपल क्या चाहता हूँ, एक बटन क्रिएट हो, या फिर मैं चाहता हूँ एक पैराग्राफ क्रिएट हो, सिंपल पी, ठीक है। मैं एक पी टैग लिख देता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जो भी मेरा एक्स है dot inner H T M L equal to मैं करूँगा this is the one second, this is the paragraph, ठीक है। और ये जो कंटेंट यहाँ पे प्ले हो तो इसका जो भी स्टाइल होगा एक्स डॉट स्टाइल होगा, ठीक है। उसको मैं क्या करना चाहूँगा, एक्स डॉट स्टाइल इसकी जो प्रॉपर्टी होगी वो कलर होगी और इसकी जो वैल्यू होगी मैं करना चाहूँगा रेड या फिर ब्लू, कुछ भी आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। मैं ब्लू इसका करना चाहूँगा एक बार सिंपल डेमो के लिए, ठीक है। तो मैं ब्लू कर देता हूँ परफेक्टली। अब मैं क्या करूँगा, document मैं चाहूँगा ये कि ये जो मेरा बटन है ना क्लिक में, इसके बाद के अंदर वो डॉट बॉडी है, ठीक है, जो वो वहाँ पे जाके अपेंड हो जाए, अपेंड साइड का यूज करूँगा और उसके अंदर मैं सिंपल एक्स को पास कर दूंगा। इतना ही काम था गाइस। चलिए मैं चलता हूँ इस कोड के अंदर और देखते हैं। क्लिक है so three two one excellent, this is the paragraph. मैंने शायद यहाँ पे बी आर टैग वगैरह कुछ यहाँ पे लगा रखा है, शायद बी आर टैग ऑब्वियसली नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा दिस इज़ द पैराग्राफ और वो वहाँ पे प्रिंट होता ही जाएगा, आप देख सकते हैं। वो नीचे स्क्रोल, वो दिस इज़ द पैराग्राफ कितनी बार भी प्रिंट हो रहा है, ठीक है। तो गाइज हम ऐसे एलिमेंट्स को क्रिएट भी कर सकते हैं। तो गाइज ये था हमारा document और गाइज आई होप document आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हुआ होगा। और अगर आपको कोई भी इस वीडियो डाउट है, लेकिन और भी हम समझेंगे document अभी इतना इतना ही नहीं है, और भी गाइज document होता है वो हम और देखेंगे आगे आने वाले नेक्स्ट वीडियो के अंदर। लेकिन सिंपल गाइज अभी इतना समझ लीजिए आप, काफ़ी है। तो गाइज आज इस वीडियो के लिए इतना ही guys, thank you guys so much, take care.